अक्सर महिलाओं की ये प्रॉब्लम होती है कि पति हमारी केयर नहीं करते हैं, पति हमारी वैल्यू नहीं करते हैं, उनको हमारी कीमत पता ही नहीं है। तो उनको अपनी कीमत का एहसास दिलाने के लिए कुछ ऐसे रामबाण उपाय आज इस वीडियो में लेने लेके आई हूँ। इसको पेशेंसली आराम से धीरे धीरे सुनिएगा, क्योंकि सारे पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कुछ भी आपने मिस कर दिया या किसी भी चीज़ को बहुत ही ज़्यादा लाइटली आपने लिया तो हो सकता है कि मे बी शायद आपको बेहतर रिजल्ट ना मिल पाए। हर तरह के इंसान होते हैं, अलग अलग पति होते हैं, अलग अलग मूड्स होते हैं, सबके सोचने विचारने का तरीका अलग होता है, लेकिन उनको डील करने का जो तरीका होता है पत्नियों के पास थोड़ा मोर और लेस सेम ही होता है। तो नंबर वन चीज़ है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको क्यों लगता है कि पति आपकी केयर करें, सबसे पहले आपको खुद की केयर करनी है। अगर खुद की आपने वैल्यू करना स्टार्ट कर दी, खुद की केयर करना स्टार्ट कर दी, खुद की कीमत को समझना स्टार्ट कर दिया, तभी आप दूसरों से एक्सपेक्ट करें कि वो भी आपकी कीमत समझेंगे। तो जिन महिलाओं की ये आदतें होती हैं कि ओ my God मेरी तो लाइफ ही बेकार हो गई है, मैं तो इस जीवन पे मेरा मतलब कह सकते हैं कि इस धरती पे मैं बोझ हूँ, पता नहीं मैं ऐसे क्यों करती हूँ, मुझसे ही बार बार गलती हो जाती है और सारी गलतियों का ब्लेम लेना खुद पे स्टार्ट कर देती हैं। यानी कि कहीं ना कहीं जब आप अपने आप को डिग्रेड करती हैं, अपनी कीमत नहीं समझती हैं, वैल्यू नहीं समझती हैं, तो आपके पति भी आपकी वैल्यू नहीं समझेंगे या कोई भी पर्सन आपकी वैल्यू नहीं समझेगा। तो नंबर वन चीज़, अपनी खुद की वैल्यू समझना और अपने आप को कीमती समझना स्टार्ट कर दें। दूसरी चीज़ है आपके टाइम की खुद की वैल्यू होना। कई बार क्या होता है कि अगर आपके पति ने कहा कि चलो मेरे लिए कुछ चीज़ कर दो, कोई भी चीज़ कर दो, वो बोल सकते हैं कि मेरी शर्ट कहाँ है, मेरा बेल्ट कहाँ है, या मेरे लिए कुछ चाय बना के लाओ, स्नैक्स बना के लाओ, तो उन्होंने जैसे ही बोला वैसे ही एकदम जी हुजूर करके खड़ा नहीं हो जाना है। तुरंत से उन्होंने जैसे बोला चलो एकदम अवेलेबल, पूरे टाइम हंड्रेड परसेंट पूरी तरह टाइम उनको अवेलेबिलिटी नहीं शो करनी है। आपके पास भी काम है, आपकी इंपॉर्टेंस है, ऐसा निगेटिवली मैं नहीं बोल रही हूँ कि आप इसको निगेटिव में ले जाइए, लेकिन फॉर एन एग्जाम्पल कि अगर आप अपने बच्चों को पढ़ा रही हैं, आपने बच्चों को ये चैप्टर पढ़ा है, चैप्टर ऑलमोस्ट अब खत्म होने वाला है, तो आप उनको बोलिए कि बस पाँच दस मिनट और रुकिए, मैं आपके लिए खाना बना करके देती हूँ या चाय बना करके देती हूँ या कोई सामान ला करके देती हूँ। लेकिन हाँ, अगर वो शर्ट या पैंट बेल्ट कुछ ऐसी चीज़ें मांग रहे हैं जो कि ऑफिस के टाइम पे है, तो ऑफिस के टाइम पे आपको प्रॉम्प्ट होने की ज़रूरत है, बहुत ही एक्टिवली उस चीज़ को देने की ज़रूरत है। लेकिन जहाँ पर आपको पॉज देना, जहाँ पर आपको लग रहा है कि ये रुक सकते हैं, तो उनको रुकने की भी इंपॉर्टेंस बताइए कि ठीक है पाँच मिनट आप होल्ड करो, मैं आपको इसके बाद चाय बना करके देती हूँ, क्योंकि आपको पता है कि ऑलरेडी उन्होंने एक घंटे पहले चाय पिया है तो वो रुक सकते हैं। तो थोड़ा इस टाइम पे आपको ये भी देखना है, एकदम निगेटिव नहीं हो जाना है कि नहीं जब वो बोलेंगे तो मैं कुछ करूंगी नहीं। आप समय की नज़ाकत को देखिए, ये समझने की कोशिश करिए कि उनके लिए कोई चीज़ कितनी ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन अगर वो उनके पास टाइम है या फिर आपको लगता है कि नहीं इस टाइम पे उनको पॉज देने की ज़रूरत है, तो अपने हिसाब से अपना दिमाग अप्लाई करते हुए आप भी उनको पॉज देने के लिए रोकें, जैसे कि पाँच दस मिनट के बाद ये काम कर दूंगी, थोड़े देर थोड़ा अगर मैं स्नान करके आ जाऊं उसके बाद मैं कर दूंगी, कुछ इस तरह से अगर आप अपनी बात को रखती हैं तो उससे आप अपनी इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा रिवील करती हैं। तो आपको अपनी इंपॉर्टेंस पता चलेगी, आपके समय की इंपॉर्टेंस पता चलेगी, तो उनको भी आपके समय की वैल्यू कदर होगी।
तीसरी चीज़ क्या होती है कि अगर कई बार क्या होता है कि हस्बैंड बाहर से बहुत थके हारे आए, आपको पता है कि उस टाइम पे उनको पानी देने की ज़रूरत है, आप पानी दीजिए या कोई नाश्ता वगैरह दीजिए, कुछ भी दीजिए, उनको ग्रीट करिए, लेकिन पूरे टाइम ये एक्सपेक्ट ना करें कि वो अपना फ़ोन छोड़ के या फिर अपने पर्सनल स्पेस को छोड़ के वो सीधे के सीधे आपके ऊपर इंडल्ज हो जाएंगे। आप ही से बात करेंगे, आप ही से एकदम मीठी मीठी बातें करेंगे। देखिए पत्नी है, हमेशा ही प्यारी रहेगा, लेकिन सर पे चढ़ने की आवश्यकता नहीं है। उसको कहते हैं ना कि हल्का सा इंसान को थोड़ा सा एक स्पेस देने की आवश्यकता होती है। कोई इंसान दिन भर उन्होंने कोई फ़ोन इस्तेमाल नहीं किया है, और फ़ोन का तो आपको पता ही है कि कितना ज़्यादा वाइटल हमारे जो लाइफ में एक इम्पोर्टेंस बना हुआ है। तो अगर उन्होंने फ़ोन इस्तेमाल नहीं किया है, दिन भर वो वर्क प्लेस पे होते हैं, उनको इतना समय नहीं होता है कि अपना फ़ोन बार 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 वो चेक करेंगे या फिर चलो एंटरटेनमेंट के लिए ही कोई वो चीज़ें देख लें। तो जब भी अगर आपने पानी दे दिया, नाश्ता दे दिया, आप थोड़ा सा थोड़ी देर उनके लिए बैठिए, लेकिन ये एक्सपेक्ट बिल्कुल ना करिए कि वो आपसे ही बात करेंगे। अगर वो फ़ोन देखते हैं तो देखने दीजिए, आधे घंटे का समय दीजिए, एक घंटे का समय दीजिए, लेकिन उनको ये बता दीजिए कि आधे घंटा आपका जब हो जाएगा काम तो फिर आप मुझे बुला लेना, हम दोनों कुछ थोड़ी देर बातें करेंगे, खाना लगाते समय भी मैं आपके साथ बातें करना पसंद करूंगी, या कुछ तरह से आप उनको थोड़ी सी स्पेस देने की कोशिश करें। अब होता क्या है कि कुछ बहुत ज़रूरी सारे काम फ़ोन से भी होते हैं, कभी बिल्स होते हैं वो पे करने होते हैं, कभी कुछ ग्रॉसरी ऑर्डर करना होता है, या फिर कई बार क्या होता है कि उनको कुछ अगर रील्स ही देखना है, चलो फेसबुक पे कोई रील्स देख लिया, इंस्टाग्राम पे देख लिया, या कई बार यूट्यूब के videos ही देखने हैं, या कुछ अगर वो न्यूज़ सुनते हैं तो उनकी चीज़ें आपको थोड़ी सी बोरिंग लगेगी, लेकिन वो भी ज़रूरी चीज़ें कर रहे होते हैं। कई बार क्रिकेट के स्कोर होते हैं या क्रिक बस पे आपके बहुत सारी चीज़ें होती हैं, एप्लीकेशन बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन उस टाइम पे पति को वो पर्सनल स्पेस मिलना ही चाहिए। वहीं पर चौथी इंपॉर्टेंट टिप कि अब पर्सनल स्पेस के दौरान होता क्या है कि जब फैमिली में जब पति आते हैं, जब घर में आते हैं, तो उस टाइम पे अगर वो अपने पहले मम्मी से मिलने चले गए या फिर पापा से मिलने चले गए तो let it be, उनको जाने दीजिए। पहला हक माँ बाप का होता है तो उनको जाने दीजिए, उनसे बातें करने दीजिए। लेकिन आते के साथ ही आप बोलोगे आप मम्मी के रूम में क्यों गए, मम्मी के रूम में क्यों नहीं जाएगा भाई, उनका बेटा है, अगर वो पाँच दस मिनट आधा घंटा अगर बैठ गया, उनसे हाल समाचार पूछ लिया, कैसे हो तुम, आपने कुछ खाया, तो वो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप उनको इतना स्पेस दें। आप जितना उनको स्पेस दीजिएगा, उन दोनों को अकेला छोड़िएगा। जैसे माँ और बेटे के बीच में बातें हो रही हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप उसके बीच में आप पूरे टाइम आपको सारी बातें बताई जाएंगी, या फिर जो आपके इन लॉज हैं अगर कुछ अपने भाई बहन उन्होंने कुछ बातें की हैं, या उनके पापा के साथ कुछ बातें हो रही हैं, मम्मी के साथ कुछ बातें हो रही है, दीदी भैया के साथ कुछ बातें हो रही है, तो उस टाइम पे सबके साथ कूदने की आवश्यकता नहीं है कि वो चीज़ें हमें भी पता चले, वो चीज़ें हमें भी पता चले, आप उनके कन्वर्सेशन में आप बीच में रहो ही। ठीक है, अच्छी बात है कि आप फैमिली मेम्बर हो, लेकिन थोड़ा सा अगर आप थोड़ा सी डिस्टेंस अगर रखते हैं तो आप देखिएगा कि पति आपकी वैल्यू भी करेंगे, केयर भी करेंगे। तो इस तरह से अपने आप को बनाना पड़ता है। अगर आप दूसरों की फीलिंग्स को समझिएगा तो डेफिनेटली पति भी आपकी फीलिंग्स को समझेंगे। तो आप थोड़ा सा स्पेस देने की कोशिश करें, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि एक घंटे के बाद, दो घंटे के बाद वो आपके पास ही आएंगे।
आएंगे नहीं तो जाएंगे कहाँ, आएंगे उस टाइम पे अपने दिल की बात भी कर लीजिएगा, उनसे दिल की बात भी सुन लीजिएगा। और पांचवी टिप, अब जैसे घर आया पति, उस टाइम पे होता क्या है कि हम शिकायत करना स्टार्ट कर देते हैं, हाँ अब टाइम मिल गया तुमको, अब तुमको आने का समय मिल गया, इतने लेट से आए हो, एटलीस्ट वो आए तो सही। कितनी ज़्यादा ट्रैफिक होती है, वो मेट्रो से आ रहे हैं या फिर ट्रैफिक में फंसे हैं, वो ट्रेन से आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, बसेस में इतनी भीड़ होती है, धक्के खा खा के आते हैं, और आप सीधे उनको ऐसे ताने वाले बातें करोगे कि आप आ गए, बहुत जल्दी आ गए, बहुत आपने वहीं रह जाते, ऑफिस में रह जाते, या फिर आप बॉस हैं उन्हीं से आप शादी कर लो, मेरी क्या ज़रूरत है। तो अगर आप टॉन्ट दोगे तो आपको टॉन्ट ही मिलेगा, आप प्यार दो आपको प्यार मिलेगा, आप क्या केयर दो आपको केयर मिलेगा, लेकिन एक्सपेक्टेशन ज़ीरो। किसी के साथ भी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी है आपको। आप उनसे थोड़ा सा ये पूछ लीजिए कि अरे वाह बहुत अच्छी बात है कि आप जल्दी आ गए, हालांकि मुझे आपकी देर आने से प्रॉब्लम है, लेकिन हाँ अच्छी बात है कि आप यहाँ पर जल्दी आ गए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन टॉन्ट के हिसाब से कभी भी बातें स्टार्ट ना करें। कभी भी अगर कई बार क्या होता है, बहुत सारे पतियों को ये हैबिट ही नहीं होती है कि पत्नियों को गिफ्ट दिया जाता है या कुछ इस तरह की चीज़ें वो नहीं समझ पाते हैं। इतनी छोटी छोटी इमोशंस जितना हम लड़कियां समझते हैं उतना ये बॉयज़ नहीं समझ पाते हैं। तो आप उनको स्पेस दीजिए। अगर मान लीजिए कि गलती से उन्होंने रोज़ लेके आए वो आपके लिए, तो आप उनको ताने के रूप में ना लो कि हाँ रोज़ आज लेके आ रहे हैं, इतने साल से तो लाए नहीं, आज लेके आ गए, तो कोई बात नहीं, इतने साल से नहीं लाए, आज तो लाए, उसको अप्रिशिएट करिए। तो छोटी छोटी चीज़ों को अप्रिशिएट करना स्टार्ट कर दीजिए। सिक्स इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कुछ भी उनकी अचीवमेंट है, छोटी से छोटी या जो भी अगर अचीवमेंट है, अगर बहुत अच्छा, बहुत अच्छी गाड़ी चलाते हैं आपके हस्बैंड, बहुत अच्छा फा-, पाँच के गियर पे उन्होंने बहुत अच्छी स्पीड पकड़ी है, या बहुत अच्छा कट उन्होंने लिया है, या कुछ भी चीज़ें जो बहुत अच्छी हुई हैं, लाइक अगर आपका बच्चा सो नहीं रहा है, या फिर कई बार क्या होता है उसको चोट लग गई, वो झट से गोद में उठा लिए या थोड़ा सा उसको प्यार कर लिए तो अरे अच्छा हुआ आपने तुरंत से गोद में उठा लिया, या कुछ भी चीज़ें जो आपको लगती है ना कि थोड़ा सा अप्रिशिएशन उनको मिलना चाहिए, तो अप्रिशिएशन करने के लिए आपको पीछे नहीं हटना है। आप ये एक्सपेक्ट करिएगा कि वो करेंगे तो ही मैं करूँगी, जी नहीं, आप खुद से ही करना स्टार्ट कर दीजिए। कई बार क्या होता है कि वो जैसे जल्दी आ गए, जैसे मैंने एग्जांपल दिया, तो आप बोले कि वाह क्या बात है जल्दी आ गए, या बहुत अच्छी गाड़ी आपने ड्राइव की, या फिर बहुत अच्छे लग रहे हो शर्ट में, या आपकी पसंद है ना, आपकी पसंद भी बहुत अच्छी है। इस तरह से छोटी-छोटी जो कॉम्प्लीमेंट होती है काफ़ी ज़्यादा दिल को छू जाती हैं। तो आप पति को इस तरह की कॉम्प्लीमेंट दीजिए, आपके पति भी आपको बहुत ज़्यादा प्यार करने वाले हैं। और बस, और छोटी-छोटी सी चीज़ें जब आप रिस्पेक्ट के रूप में आप उनको देना स्टार्ट कर देते हैं तो आप रूपी आपके अंदर भी जो रिस्पेक्ट है जो आपको मिलना चाहिए वो आता है। कई बार क्या होता है हम उनके पीछे इतना ज़्यादा चिपकू के जैसा पड़े रहते हैं कि पति है तो बस मेरे मुट्ठी में रहना चाहिए, ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल गलत है। मतलब आपने शॉपिंग करना है, आपको पसंद है तो वो पीछे पीछे आपके बैग उठा के चले, ये भी सही नहीं है। ठीक है, उनकी एक चॉइस होती है, उनकी चॉइस को जब आप तवज्जो देना स्टार्ट करेंगे, हस्बैंड खुद ब खुद आपके प्यार में लट्टू होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो इस तरह के छोटे छोटे से पॉइंट्स के ऊपर आपको ध्यान देना जरूरी है। अब जैसे last but not the least, पति का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, वो होता है उसको पसंदीदा उसका खाना बनाइए। खाना बनाइए, तरह तरह के पकवान बनाइए, उसको थोड़ा सा पैम्पर करने की कोशिश करें। अगर वो थक गए हैं तो उनको थोड़ा सा बोलिए कि क्या मैं तुमको हेड मसाज दे दूं, या इस तरह से जब आप थोड़ा सा उनको पैम्पर करती हैं, थोड़ा सा उनसे बातें करती हैं, या फिर कई बार उनके पसंद की चीज़ें करती हैं। जैसे कई बार होता है कि हम इतना नॉर्मल जो हमारा खाना बनता है, लेकिन जो स्पेशल जो डिशेज होती हैं उनके लिए इतना टाइम नहीं होता है। तो आप सप्ताह में एक से दो दिन ऐसा टाइम निकालें जहाँ पर उनकी पसंद की कुछ भोजन बनाइए, कुछ डेजर्ट बनाइए, जिससे कि वो खुश हो जाए। और कहा जाता है ना कि मर्द के जो दिल का रास्ता होता है वो पेट से होकर के गुजरता है, तो ये बात बिल्कुल सही है। और आपने जो रील्स वगैरह में भी देखा होगा कि चुगल्लोबाजी, घंटा बन के चलो चलो अपने पति को बहुत अट्रैक्ट करो, ऐसे जल्दी बन के तुम आ जाती हो, कैसे भी बाल रहते हैं, कैसे भी रहती हैं, खाना खाया, तो वो बिल्कुल सही है। आपको भी थोड़ा सा प्रेजेंटेबल बनना है। आपके पति के आने का टाइम हो गया, थोड़ा आधे घंटे पहले थोड़ा सा आप अपने बाल को संवार लीजिए, मेकअप करने की आवश्यकता नहीं बहुत ज़्यादा, बाल को संवार लीजिए, बिंदियाँ अच्छे से लगा लीजिए, थोड़ा सा प्रेजेंटेबल बन जाइए। आपने दुपट्टा नहीं लिया है तो दुपट्टा ले लीजिए, प्रॉपर सूट में या फिर प्रॉपर साड़ी में आ जाइए, क्योंकि जो मर्द होते हैं ना उनको प्रॉपर अगर कहा जाता है ना कि घर में है हमें साड़ी पहनने की क्या ज़रूरत है, हम दिन भर नाइटी में रह सकते हैं, तो दिन भर जो पहनने वाला जो ड्रेस होता है वो अलग होता है और रात में पहनने वाला जो ड्रेस होता है वो बिल्कुल अलग होता है। तो वो उन दोनों के डिफरेंस को आप समझे। दिन भर आप फॉर्मल ड्रेस में रहें, जैसे आपके पति शर्ट पैंट अच्छी तरह से पहनते हैं, टाई पहनते हैं, फॉर्मल ड्रेस में रहते हैं, उसके बाद जब वो घर आते हैं तो वो अपने नॉर्मल जो अपना कैजुअल जो ड्रेस है तो उसमें आते हैं। तो उसी तरह से सुबह में भी आप खाना बनाने से पहले स्नान करके अच्छी तरह से साड़ी वगैरह ड्रैप करने स्टार्ट कर दें। आपको परेशानी होगी, एक दिन होगी, दो दिन होगी, तीन दिन होगी, आप देखिएगा कि दस दिन के बाद ये परेशानी आपको लगेगी नहीं। और इतने सारे आपके वार्डरोब में इतनी सारी साड़ियाँ पड़ी हैं, सूट्स पड़े हैं, तरह तरह के ड्रेसेस पड़े हैं, आखिर वो किस दिन काम आएंगे? जब अगर आप नाइटी में ही हो, आप नाइट सूट में हो, आप शॉर्ट्स में हो, किस दिन वो काम आएंगे? किसी दिन नहीं। तो ये जीवन चलता ही जाएगा। आपकी साड़ियाँ बस आपके <laughs> मरने के बाद ऐसे ही बेकार ही पड़ने वाली है, किसी को डोनेट हो जाएंगी, लेकिन आपके वो काम नहीं आएंगी। तो अपने जीते जी अपनी चीज़ों को इस्तेमाल कर लें, वो ज़्यादा बेहतर है। तो आपकी जो भी ज्वेलरीज हैं या कुछ भी है, जो भी चीज़ें हैं आप पहन लीजिए। आपको दिन भर थोड़ा सा नॉर्मल जो एक प्रेजेंटेबल ड्रेस कोड में रहना चाहिए। और जैसे ही आपका रात हो जाए, जैसे आठ बज गया, नौ बज गया, डिनर हो गया, खत्म हो गया, आप नाइट सूट में आ जाइए, पति उसमें भी देखना आपको पसंद करेंगे। तो डिफरेंट डिफरेंट लुक्स अगर आप पति को दिखाइएगा, थोड़ा सा आप हल्का सा प्रेजेंटेबल होइएगा, अपने आप की कीमत समझिएगा, सेल्फ ग्रूमिंग में या सेल्फ अपने आप को क्लीनलीनेस के ऊपर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि कई बार क्या होता है महिलाएं कैसे भी बाल बना के बहुत ही गंदी स्मेल आ रही है, कई बार किचन से निकल के आई बहुत ही ज़्यादा पसीने वसीने में, तो आप एक बार फ्रेश ज़रूर हो जाइए। रात में सोने के भी पहले आपको फ्रेश होना चाहिए, दिन में भी अच्छी तरह से फ्रेश होके उनके सामने थोड़ा सा प्रेजेंटेबल बनने की कोशिश करें। ज़्यादा नहीं बोलूँगी क्योंकि कई बार क्या होता है हम बहुत ज़्यादा भाग दौड़ में होते हैं, दिन की बहुत ज़्यादा काम होती हैं, तो कोशिश करें कि कंफर्टेबल सूट ही डाल लें, लेकिन प्रॉपरली डालें, बिंदिया ज़रूर लगाएं, क्योंकि बिंदी भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करती है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा ना तो पतियों को जो छोटी छोटी चीज़ें हैं वो अट्रैक्ट करती हैं, तो वो बिंदी भी है। अगर छोटी सी बिंदी भी आपने लगाई उससे भी आपका चेहरा काफ़ी खूबसूरत लगता है। सिंदूर का भी एक अलग महत्व है, तो सिंदूर भी आप हर दिन लगाइए। आप अपनी आप सोचिए ना कि एक इंसान जो होता है जो दिन भर थका आ रहा आता है, अगर उसके सामने आप बिल्कुल एकदम बेकार से बन के आओगे, एकदम प्रेजेंटेबल नहीं लगोगे, उनका क्या जो कह सकते हैं ना कि वो बोलेगा कि इतना कमाने की मेरी कोई फ़ायदा ही नहीं है जब मेरी पत्नी अच्छे से, मैंने तुम्हारे ज्वेलरी बना दी है, तुम कोई ज्वेलरी नहीं पहनती हो, ना कान में डालती हो, ना गले में डालती हो, कुछ नहीं डालती हो, ना चूड़ियाँ डालती हो, कुछ नहीं डालती हो, तो ये गलत है, ये सरासर गलत है। जो हिंदू धर्म का एक, एक मान्यता होती है या जिस भी धर्म से आप बिलोंग करते हैं, आप, महिलाओं के पास थोड़ी ना थोड़ी ज्वेलरी होती है, तो आप ज्वेलरी भी पहने और थोड़ा सा प्रेजेंटेबल दिखे। और महिलाओं की ये भी आदत होती है कि पूरे टाइम गुस्सा नाक पे रहता है, तो वो चीज़ आपको नहीं करनी है। स्माइलिंग फेस रखें। कई बार क्या होता है कि बहुत सारी बातें फैमिलीज में होती हैं, कुछ को हम इग्नोर नहीं करेंगे तो आगे नहीं बढ़ सकते हैं, तो कुछ चीज़ों को इग्नोर करें, थोड़ा सा मुस्कुरा दें। अगर आपको पता है कि पति आपके ताने मार रहे हैं तो आपको थोड़ा सा स्माइल देना है, उनको उतना जवाब नहीं देना है, क्योंकि अगर आपने जवाब देना बंद कर दिया, शांत रहना स्टार्ट कर दिया, आप देखिएगा कि उनको खुद से आपकी केयर होना स्टार्ट हो जाएगी। तो आप अपनी केयर को खुद से कर सकते हैं, खुद से आप अपनी केयर करिएगा तो पति भी डेफिनेटली आपकी केयर करेंगे। Hopefully this video helps you. Thank you so much for watching Twins My World Care.